कि अपर आज तक क्यों हमें जानकारी मिली हैं एक भी आपरादियों को पकड़ा नहीं है इससे बड़ी और दुखत क्या घटना हो सकते हैं बिना कारण के किसी के ऊपर मार्केट करना यह तो अगर वहां प्रेश के लोग नहीं होते तो मैं समस्ता क्या है को अपर यह सेले कभी मौका नहीं मिलता है जिस और अकारण जिसको कोई कारण नहीं कोई कहीं आकपारों के भी नहीं आया है इससे असपस्ट होता है ये सारी घटना सरकार की और से प्रायोजी थे और सरकार के विरोध में जो भी आवाज है उस आवाज को सरकार लाठी गोली से घंडे से उसको दबाना चाहती है और उसका हम सारी लोग विरोध करेंगे इतना भी हमकी ना करें बिल्दा करें और वर्तवान सरकार का इरवाईया बना हुआ है कि इसे लोगों को इसे ही छोड़ दिया जाता है अब यह हाल के दिन में आप देखेंगे कि केंद्रिवानिय मंत्री जो लोग मौलांची नहारों की थे उसका बेल हुआ उसको महला पहना कर सुगत करें अगर इस तरह की घटना अगर हर जीला में हर जारखन के क्योंगी-कोनी में चुशचा को यह नहीं जब कि नोने इनके द्वारा इनके संगान नहीं लेते हैं और इस तक कहता गटी है उसे लोगों तो तुरत परकास करना चाहिए जाहां कि क्यों चीज के बाते हैं क्या लोगों पगड़ा गया क्या वो लोग कस्प्रिट्व में है कि इनकी सारा प्रणों को छोड़ा गया इस तरह का घटना के बारे में हाल में खल्प कल्प सुप्रिव खट्ट का जोड़ा आई है उस पर भी संगान लेकार के सरकार करें कभी कभी को जार्खन के लिए सबसे सर्वनाग दिन के तौर्ट पे माना जाएगा पात दसक से जादा समय से स्वामी अपने में दिकू मैं जाता हूँ और ये एक जो इनके सामाजिक जीवन का पहलू है वो आज तक कभी नहीं बदला और वो समाज के किसान, मजदूर, आदिवासी, दलिद, जो बेजुमान लोगें की जुमान बन करके ये देश के हर कोने में खड़ा होते हैं लोगें और छार्खन में जो ये घटना हुई है सुजनियोजित जो घटनाओं का कर्म चल रहा है जार्खन के लिंचिंग का ये पाट रहे हैं मुख मंत्री इसके लिए जिम्मेबाद निच्चित तौर पे जो क्रिमिनल माइंड के भाजपाई जो कार करता हैं उनका जो महिमा मंदली कराय रहा है चाहिए वो घुड़ा का विधायक ने संसद ने कहा था कि जो हत्या किया उसका जीवन भर का खर्चा हम उठाएंगे और यहां जैन सिना ने जो घटना की हैं हम इस पर सही में न्याइक जाच की मांग करते हैं और देश के प्रधान मंत्री क्योंकि स्वामी अग्रिवेश कोई जार्खन के नहीं है पूरे देश के चेहरे हैं देश के प्रधान मंती नहीं मोदी को इसके लिए माफी मांगनी चाहिए कि इस तरह का घटना एक उन्मादी संगठनों के नाम और उन्मादी धार्मी नाम पे जो होता था अब तो हिंदू बायत के जो प्रतीक हैं उन पे हमला हो रहा है सिर्प इसलिए कि नियत और नीती के खिलाब अगनिवेश जी हम एकाज दिन के अंदर जितने सामाजिक संगठन हैं राजनितिक संगठन हैं उन्हों सब लोगों के साथ बैठकर जार्खन में इसका विरोध का क्या रूप रेखा होगा सभी सामाजिक संगठनों को हवान करते हैं और देश के संगठनों को आवान करते हैं कि देश ब्यापी विरोध हो हमको बिहार से फोन आ रहा है दिल्ली से आ रहा है क्योंकि सवभाग रहा है कि इनके समय इनके साथ लंबे समय तक